Welcome back friends, हमारी कश्मीर ट्रिप के फर्स्ट टू डेज एकदम बढ़िया और मेमोरेबल रहे। इसमें हम श्रीनगर हाउस बोट, डल लेक और यहाँ के सभी टूरिस्ट अट्रैक्शंस पे गए थे। बट दोस्तों ये तो कुछ भी नहीं, कश्मीर के मेन टूरिस्ट स्पॉट्स पे जाना तो अभी बाकी है और इन्हीं में से एक हमारी ड्रीम डेस्टिनेशन पे आज हम घूमने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, जन्नत कश्मीर की सबसे सुंदर जगह गुलमर्ग। फ्रेंड्स, जब हम कश्मीर घूमने का सोचते हैं तो हमारे मन में काफ़ी ख्याल आते हैं, जिसमें चाहे आपको स्नोफॉल एंजॉय करनी हो या gondola ride करनी हो, अपने लव्ड वंस के साथ फ़ोटोशूट करना हो या स्नो एडवेंचर एक्टिविटीज़ करनी हो, स्कीइंग करनी हो या सिंपली फ्रेश स्नो के बीच मैगी और कहवे के साथ दो पल सुकून के बिताने हो। आपके इन सभी सवालों का एक ही जवाब है, गुलमर्ग। आज का ये वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है। इसमें हम आपको गुलमर्ग टूर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। कम से कम बजट में गुलमर्ग कैसे पहुंचा जाए, बेस्ट स्नोफॉल आपको कब मिलेगी, यहाँ पे आके आपको कहाँ कहाँ घूमना चाहिए, सस्ते में gondola ride की टिकट कैसे लें और ख़ासकर वो लोग जो फैमिली या बच्चों के साथ गुलमर्ग जाने का प्लान कर रहे हैं। वीडियो के एंड में सेफ्टी रिलेटेड भी हम अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करेंगे, जिससे आप यहाँ पे चल रहे छोटे मोटे स्कैम से भी बचे रहेंगे। दोस्तों, गुलमर्ग आने से पहले आप सभी काफ़ी रिसर्च कर रहे होंगे और वो करनी भी बनती है। हमने भी यहाँ आने से पहले काफ़ी वीडियोस देखी, बट अनफॉर्चुनेटली हमें किसी भी वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। किसी में कुछ मिसिंग था तो किसी में थोड़ी मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन भी थी। ये सब हमें तब रियलाइज़ हुआ जब हम खुद वहाँ होके आए। बट हम दावे के साथ कह सकते हैं कि हमारी इस वीडियो में कुछ भी मिस नहीं होगा, क्योंकि हम हर एक बेसिक से बेसिक डिटेल को कवर करके चलेंगे और आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि कोई भी डिटेल मिस ना हो, क्योंकि यहाँ पे की गई एक गलती आपके पूरे ट्रिप को स्पॉइल भी कर सकती है।
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
सुबह के बज रहे हैं नौ and we are ready and super excited for our trip to Gulmarg. एक सिंपल से ब्रेकफास्ट के बाद हम अपनी हाउस बोट से चेकआउट करके निकल गए हैं डल लेक के घाट नंबर सेवन के लिए, जहां हमारी ट्रैवल एजेंसी की टैक्सी हमारा वेट कर रही है। आपको बता दें, श्रीनगर से गुलमर्ग का डिस्टेंस अराउंड फिफ्टी किलोमीटर्स है, जिसके लिए हमें अराउंड दो घंटे लगने वाले हैं। As there is also a snow forecast for today in Gulmarg, हमने अपने साथ थोड़े वार्म क्लोथ्स भी रख लिए हैं और यहाँ हमारी रोड ट्रिप स्टार्ट होती है। फ्रेंड्स, गुलमर्ग एक बहुत पॉपुलर हिल स्टेशन है जो कि कश्मीर के बारामूला डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। अगर आप अपने एक्सपेंस पे गुलमर्ग पहुंचना चाहते हैं तो श्रीनगर से आपको इजीली प्राइवेट टैक्सी मिल जाएगी, जो आपसे दो से तीन हज़ार रुपये लेंगे, जिसमें वो आपको वहां घुमा के शाम को वापस श्रीनगर ड्रॉप कर देंगे। अगर आपका बजट और ज़्यादा टाइट है तो आप श्रीनगर से टंगमर्ग तक की शेयरिंग टैक्सी भी ले सकते हैं, जो कि आपको दो सौ रुपये में टंगमर्ग छोड़ देगी। टंगमर्ग से गुलमर्ग चौदह किलोमीटर दूर है और यहाँ से आपको गुलमर्ग के लिए फिर से शेयरिंग टैक्सी करनी पड़ेगी, जिसके लिए आपसे सौ रुपये लिए जाएंगे।
हम पहुंच गए हैं Tangmarg. This is kind of a security check post and Pakistan L O C is barely few kilometres away from here. यहाँ पे उतर के आप गुलमर्ग में ऊपर काम आने वाली ज़रूरी चीज़ों को रेंट पे ले सकते हैं। As soon as I got out of the car, I felt the freezing chills. Srinagar के मुकाबले यहाँ पे काफ़ी ठंड है बॉस। अगर आप अपने साथ एक अच्छी और वार्म जैकेट नहीं लाए हैं तो वो आपको यहाँ से ज़रूर लेनी चाहिए। बार्गेन करने के बाद ये आपको तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये के बीच में मिल जाएगी। इसके अलावा हमको गम बूट्स तो लेने ही पड़ेंगे because snow में नॉर्मल शूज़ स्किड करते हैं। इसका रेंट हमने दिया one fifty rupees per pair. दोस्तों, हैवी स्नोफॉल के टाइम पे चाहे आपकी प्राइवेट टैक्सी हो या शेयरिंग, टंगमर्ग से आगे आपको जाने नहीं दिया जाएगा। रीज़न बीइंग इससे आगे की रोड काफ़ी स्टीप है और रोड्स पे हैवी स्नोफॉल होने की वजह से टायर स्किड करते हैं। ये situation generally mid of January से मार्च स्टार्टिंग तक रहती है। इस टाइम में टंगमर्ग से गुलमर्ग जाने के लिए special snow chain vehicles use होते हैं जो कि आपको सेफली गुलमर्ग पहुंचा देते हैं। अब हम निकल गए हैं टंगमर्ग से। ये लास्ट का दस किलोमीटर थोड़ा स्टीप है। बर्फ़ से ढके हुए यहाँ के ऊंचे ऊंचे पाइन ट्रीज यहाँ के व्यू को एकदम स्टनिंग बनाते जा रहे हैं। अराउंड दो घंटे की रोड ट्रिप के बाद हम फाइनली पहुंच गए हैं गुलमर्ग। आपको बता दें, गुलमर्ग पार्किंग से सिर्फ वही गाड़ी आगे अलाउड है जो यहाँ पे नाइट स्टे के लिए आई हैं। यहाँ पार्किंग से हमें सबसे पहले जाना है गुलमर्ग के गोंडोला स्टेशन, जो कि यहाँ से एक किलोमीटर दूर है। आप चाहें तो यहाँ से चार सौ से पाँच सौ रुपये में पोनी या ए टी वी बाइक हायर कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ के सीनिक व्यू का मज़ा लेना है तो बाय वॉक भी आप यहाँ पे दस से पंद्रह मिनट में पहुँच जाएंगे। दिसंबर से फरवरी एंड तक आपको यहाँ पे नीचे भी बर्फ़ मिलेगी, बट अगर आप उसके बाद यहाँ आएंगे तो स्नो के लिए आपको गोंडोला से ऊपर फेज़ वन के लिए जाना होगा। अब हम पहुंच गए हैं gondola station. One of the things which is a must do if you are coming to Gulmarg is the adventurous gondola ride. ये एक तरह की रोपवे है जो हमें गुलमर्ग के phase one and phase two peaks तक लेके जाती है। बात करें इसकी टिकट्स की तो फिलहाल ये ऑनलाइन ही बुक हो रही हैं। ज़्यादा रश होने की वजह से गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ ने यहाँ पे ऑफलाइन टिकट काउंटर्स बंद कर दिए हैं। हमने भी ये टिकट यहाँ आने से पहले ऑनलाइन ही बुक कर ली थी। गोंडोला टिकट बुक करने के लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है। इसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ये गोंडोला राइड दो फेजेज में डिवाइडेड है, जिसमें सबसे पहले हमें जाना होता है फेज़ वन यानी कि Kungdoor peak. Kungdoor peak sea level से टेन थाउजेंड फीट की हाइट पर सिचुएटेड है। इसके बाद अगर आपको और ऊपर जाना है तो आपको कुंगडोर से ही फेज़ टू यानी कि अफरवत पीक के लिए गोंडोला लेनी होगी।
बात करें टिकट प्राइस की तो फेज़ वन के लिए इसकी टिकट सेवन फोर्टी रुपीज़ है, which is to and fro. और अगर आपको फर्दर फेज़ टू के लिए जाना है तो उसकी टिकट रहेगी nine fifty rupees, which is also to and fro. Seeing the increasing rush day by day, we would advise you to book these online tickets at least one month before visiting here. हमारे पास ऑनलाइन टिकट है तो हम डायरेक्टली गोंडोला बोर्डिंग की लाइन में लग गए हैं। शायद वीकेंड होने की वजह से यहाँ पे काफ़ी लंबी लाइन है और ऊपर से यहाँ पे टेम्परेचर भी तीन डिग्री के आसपास पहुँच गया है।
लोगों से बात करते हैं कि इतनी ठंड में भी लोग यहाँ खड़े हैं। ये बताइए कि ठंड बढ़ गई है, बावजूद इसका आपको लाइनों में खड़ा होना पड़ रहा है।
अरे माँ बता रहे हो करे।
अगर आपके साथ बच्चे या बड़े हैं तो आप उन्हें लाइन के एंड पे लगी हुई बेंचेस पे बिठा सकते हैं। यहाँ पे आके हमने सभी लोगों के हाथ में ऑनलाइन टिकट के प्रिंटआउट्स और आधार कार्ड भी देखे, जो हम अपने साथ लाना भूल ही गए।
ये गड़बड़ है बाबा।
ऐसा लग रहा है हम gondola ride के लिए नहीं कहीं वोट डालने जा रहे हैं, बट आगे जाके पता चला कि इसके प्रिंट निकालने की कोई नीड ही नहीं थी। आप अपने फ़ोन में ही टिकट और आधार कार्ड शो करके गोंडोला बोर्ड कर सकते हैं। हमें एक घंटे से ऊपर टाइम लगा गोंडोला स्टेशन की क्यू से गोंडोला बोर्ड करने में, but trust me friends, waiting for this is totally worth it. This is the world second highest cable car and visually it's breathtaking. Just check the view from here, literally magical. ये गुलमर्ग का सबसे ब्यूटीफुल पार्ट है। आप नीचे देख सकते हैं ये पूरा ट्रैकिंग एरिया है। समर्स में यहाँ ग्रीनरी रहती है और आप ट्रैक करके भी ऊपर फेज़ वन तक जा सकते हैं। It hardly took ten minutes for us to reach the gondola phase one. यहाँ पे आते ही हमने देखा ये पूरा एरिया स्नो से ढका हुआ है और दूर दूर तक सब कुछ वाइट आउट हुआ हुआ है। अगर आपको बस स्नोफॉल एंजॉय करनी है तो भाई साहब गुलमर्ग से बढ़िया जगह आपको इंडिया में कहीं नहीं मिलेगी। और इसी बात पे इस वीडियो पे एक लाइक तो बनता है बॉस। बात करें गुलमर्ग में की जाने वाली स्नो एक्टिविटीज़ की तो इसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है स्कीइंग। यहाँ पे बिगिनर लेवल से प्रोफेशनल लेवल तक की स्कीइंग की जाती है, जिसका चार्ज स्टार्ट होता है पंद्रह सौ रुपये से। इसके अलावा आप यहाँ स्नो बाइक भी चला सकते हैं, जिसका एक राउंड का चार्ज हमसे लिया गया हज़ार रुपये। इस पे घूम के आप गुलमर्ग की ब्यूटी को एक अलग ही लेवल से एक्सपीरियंस कर सकते हैं। और कुछ नहीं तो आपको यहाँ पे स्लेज राइड तो ज़रूर करनी चाहिए। इसके चार्जेस भी आपको दो से तीन गुना ज़्यादा बोले जाएंगे, जो कि सीज़न टू सीज़न ऊपर नीचे होते रहते हैं। बट ध्यान रखें आपको यहाँ पे दबा के बार्गेन करना है।
डेढ़ सौ रुपया देगा।
बार्गेन करने के बाद हमें स्लेज राइड छः सौ रुपये की पड़ी। इसमें हमारे थ्री पॉइंट्स कवर होंगे। Trust me friends, when it comes to your snow fantasies, this sledge ride would not disappoint you at all. आप भी अपने बजट के हिसाब से यहाँ स्नो एक्टिविटीज़ ज़रूर एंजॉय करें।
शाबाश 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 शाबाश, सीधा उधर जाओ। यहाँ पीछे भी देखो ना, आगे आगे भाग रहे हो। हाय।
स्लेज राइड वाले भैया ने ही हमें यहाँ पे लोकेटेड कुछ ओपन रेस्टोरेंट्स के सामने छोड़ दिया and we are surprise to see कि दस हज़ार फीट की ऊंचाई पर भी यहाँ पे रेस्टोरेंट्स अवेलेबल हैं। इस सर्दी में गर्मा गर्म कश्मीरी कहवा तो बनता है and to complement this we have also ordered Maggi. इतना ज़्यादा ऊपर होने की वजह से यहाँ पे खाना थोड़ा ओवर प्राइस्ड ही है। यहाँ पर पहुँचने के कुछ देर बाद ही यहाँ पे फ्रेश snowfall स्टार्ट हो गई है, which is literally icing on the cake for us. Gulmarg is utterly famous for Bollywood also. यहाँ पे बहुत सी मूवीज़ की शूटिंग हुई है।
जो हो रहा है पहली दफा है बल्ला।
फेज़ वन एंजॉय करने के बाद हमारा प्लान था फेज़ टू यानी कि अफरवत पीक जाने का, बट हमें यहाँ से पता लगा कि फेज़ टू पे काफ़ी बड़ा एवलांच आया है, जिसकी वजह से फेज़ टू की gondola ride कैंसिल हो गई है। इसका रिफंड तीन से चार दिन में हमारे अकाउंट में आ गया था। अफरवत पीक यहाँ से और चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पे लोकेटेड है और यहाँ का नज़ारा और भी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल होता है एंड इस पीक से पूरी कश्मीर वैली का आप पैनोरामिक व्यू ले सकते हैं। ये पीक इतनी ज़्यादा हाइट पे है कि आप यहाँ से पाकिस्तान एल ओ सी भी इजीली देख सकते हैं। बट इस चीज़ का ध्यान रहे, विंटर्स में यहाँ पे टेम्परेचर हमेशा माइनस में ही रहता है और ऑक्सीजन लेवल भी थोड़ा डाउन ही रहता है। इसलिए अगर आपके साथ बच्चे या एजेड लोग हैं तो आप फेज़ वन पे ही कंफर्टेबली इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, स्टिल आपका स्नो एंजॉय करने से मन ना भरा हो तो हमारी ये रिकमेंडेशन रहेगी आप फेज़ वन से नीचे गोंडोला स्टेशन तक स्लेज राइड करके जा सकते हैं। बट आपके साथ बच्चे हैं तो आपको यहाँ से जाना अवॉइड करना चाहिए। हमने इस डाउनहिल स्लेज राइड का रेट पता किया जो कि इन्होंने बताया दो हज़ार रुपये। After enjoying here for more than two hours it's time to say goodbye to this magical place. यहाँ से हम अपने साथ कुछ अनफॉरगेटेबल मेमोरीज भी कैप्चर करके ले जा रहे हैं। आप खुद को भी यहाँ गुलमर्ग के ब्यूटीफुल लैंडस्केप में पिक्स क्लिक करने से नहीं रोक पाएंगे। अब हम वापस नीचे जा रहे हैं गुलमर्ग में। इसके बाद हम जाएंगे यहाँ के फेमस महारानी टेम्पल घूमने। ये महादेव का मंदिर गुलमर्ग पार्किंग एरिया के पास ही लोकेटेड है। दोस्तों, अगर आपको इस मंदिर को देख के कुछ याद नहीं आया तो हम आपको बता दें ये वही मंदिर है जहाँ पे नाइनटीन सेवेंटी फोर में राजेश खन्ना का सुपरहिट सॉन्ग जय जय शिव शंकर शूट हुआ था।
जय जय शिव शंकर।
ये मंदिर एक छोटे से हिल पे बना हुआ है। पचास सीढ़ी चढ़ के हम जा रहे हैं ऊपर मंदिर में। इस मंदिर से पूरे गुलमर्ग का बहुत ही शानदार व्यू दिख रहा है। अंदर जाके हमने प्राचीन शिवलिंग के मनमोहक दर्शन भी किए। फ्रेंड्स, बात करें गुलमर्ग में होटल स्टेज की तो यहाँ होटल के लिमिटेड ऑप्शंस ही हैं और एवरेज कैटेगरी का होटल आपको एटलीस्ट चार से पाँच हज़ार रुपये तक का कॉस्ट करेगा और सीज़न में तो यहाँ के होटल के स्टार्टिंग रेट ही आठ हज़ार तक पहुँच जाते हैं। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप एडवांस में ही इसकी ऑनलाइन बुकिंग कर लें, अदरवाइज श्रीनगर में भी आप नाइट स्टे कर सकते हैं। गुलमर्ग से निकलने के बाद आप द्रंग वाटरफॉल भी जा सकते हैं। इस वाटरफॉल का रूट तंगमर्ग से तीन किलोमीटर अंदर की तरफ डाइवर्ट होता है। द्रंग वाटरफॉल का व्यू हैवी स्नोफॉल के टाइम यानी कि दिसंबर से फरवरी के बीच में बहुत फैसिनेटिंग होता है, क्योंकि उस टाइम पे ये वाटरफॉल पूरा बर्फ़ से जम जाता है। फ्रेंड्स, आपको ओरिजिनल पश्मीना शॉल लेनी है तो इस रास्ते में एक एरिया पड़ता है मागम, वहाँ आपको शॉल्स एंड अदर हैंडीक्राफ्ट्स की काफ़ी अच्छी शॉप्स मिल जाएंगी। श्रीनगर के बजाय आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। यहीं से श्रीनगर में पश्मीना शॉल की सप्लाई होती है, तो आपको यहाँ प्राइस भी कम ही मिलेगा और क्वालिटी भी एकदम जेन्युइन मिलेगी। हमने जहाँ से शॉपिंग की वो शॉप जे एंड के गवर्नमेंट से सर्टिफाइड है, इसका नाम है जी एम हैंडीक्राफ्ट्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ कंप्लीट होती है हमारी गुलमर्ग की memorable journey. Hope you enjoyed the video. अगर आपको गुलमर्ग tour से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो उसको नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। और इससे पिछली वीडियो में हम आपको श्रीनगर की टूरिस्ट अट्रैक्शंस पे लेके गए थे, वो वीडियो भी आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, आने वाले अगले वीडियोस इससे भी ज़्यादा अमेजिंग और एक्साइटिंग होने वाले हैं। आप नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दें ताकि इस सीरीज़ की कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Until then keep strolling and stay tuned.